हेलो एवरीवन, आज हम बहुत ही स्वादिष्ट Fresh Coconut की लड्डू बनाएंगे। तो आइए शुरू करते हैं बनाना। सबसे पहले हम coconut को ऊपर के लेयर को अच्छे से इसको हटा देंगे। इस तरह से नाइफ के हेल्प से, आप चाहें तो इसे पिलर के हेल्प से भी हटा सकते हैं। हम coconut के लेयर को इसलिए हटा रहे हैं कि coconut के लड्डू हमारा अच्छा दिखे, ब्लैक ब्लैक कलर की ना दिखे। हमने सारे coconut के ब्लैक कलर के लेयर को इस तरह से हटा लिया है। अब हम coconut को कद्दूकस के हेल्प से इस तरह से ग्रेट कर लेंगे। गैस को ऑन करके अब हम लो फ्लेम पे mawa भूनेंगे। 1 cup हमने mawa लिया है। मावे को क्रम्बल कर लेंगे और इसे हम लो फ्लेम पर हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। मावे को लगातार हमें चलाना है, नहीं तो पैन के नीचे से डार्क ब्राउन हो जाएगा। 3 से 4 मिनट हो गया है mawa को भूनते हुए। mawa अच्छे से भून चुका है। अब हम इसमें मिलाएंगे Sugar powder और कार्डामम powder. दोनों को हमने साथ में ही मिक्सी में पीस लिया था। शुगर और mawa को इस तरह से मिला लेंगे। अब हम इसमें ड्राई फ्रूट powder डालेंगे और इसे भी अच्छी तरीके से हम मिलाएंगे। Sugar, green cardamom powder, mawa, dry fruit अच्छे से मिल चुका है। अब हम ग्रेट किया हुआ coconut भी डालेंगे। सबको अच्छे से इस तरह से मिला देंगे। हमने 2 मिनट्स में लो फ्लेम पे इन सबको मिलाया है। अब हम गैस को ऑफ कर देंगे। अब हम इसे चूल्हे से हटा करके इसे 1 मिनट के लिए ठंडा होने देंगे। जब तक ये ठंडा हो रहा है तब तक हम हाथ में थोड़ा सा ghee लगा लेंगे। थोड़े से मिश्रण निकालेंगे इसमें से और छोटे साइज करीब टेबल टेनिस साइज के बॉल के लड्डू बना लेंगे। बड़े लड्डू बनाना चाहें तो बड़े भी बना सकते हैं।
यह लड्डू बन गया है। हमने ग्रेट किया हुआ coconut पहले ही निकाल लिया था लड्डू को ऊपर से लपेटने के लिए। इससे लड्डू सुंदर भी दिखता है और ऊपर से ड्राई भी हो जाता है। ये बन गए लड्डू। नारियल के लड्डू बनाने के लिए हम फ्रेश नारियल का यूज कर रहे हैं। मार्केट में भी ड्राई coconut powder तैयार किया हुआ मिल जाता है, लेकिन घर में जो हम Fresh Coconut ग्रेट किया हुआ बनाते हैं वह बहुत ही टेस्टी होते हैं। बाज़ार का powder जबकि इतना स्वादिष्ट नहीं होता है क्योंकि उसमें से तेल निकाल लिया होता है। तो मैं तो यही कहूँगी, अगर आप coconut के लड्डू बना रहे हैं तो Fresh Coconut से ही बनाएं। Coconut laddu बन कर के तैयार है। आप coconut के लड्डू बनाइए, खाइए और अपना अनुभव मुझे शेयर ज़रूर कीजिए। एक बार फिर मिलते हैं नई रेसिपी के साथ।